खौफ में इस रहे हैं इरान का एटम बम तयार बाते और दावे तो बहुत दिनों से हो रहे हैं कि इरान इसरेल से हमाश चीफ इसमाईल हानिया के बदलाज जरूर लेगा लेकिन हमाश चीफ हानिया के हत्या के 16 दिन बाद भी इरान ने इसरेल पर एक भी गोली अभी तक नहीं चलाई है आखिर इरान इतना ज्यादा वक्त इसरेल पर हमला करने में क्यों लगा रहा है इस सवाल का एक जबाद ये है कि इरान इसरेल पर बहुत बड़ा परमालू हमला करना चाहता है ताकि इसरेल को दूबारा हमला करने का मौका ही न मिले इरान से जोड़े इस संसनी खेज खबर में इसरेल के होश दुड़ा दिये हैं। इरान के परमाणू हमले को लेकर क्या तयारियां चल रही है। इरान इसरेल परमाणू बंब से हमला करता है तो इसरेल ऐसे स्थिती में अपने बचाओ के लिए क्या क्या कदम उठा सकता है। जो पूरे मिडलीस्ट के लिए बेहत खौफनाक है खास तोर से इसरेल के वजूद के लिए। इरान अपने बैतरीन, गून और मिसाईले के लिए मश्रूर है। दाबा किया जाता है कि इरान के पास लगभग 48 से ज्यादा ऐसे बंकर हैं जिसमें घातक मिसाईले मौजूद है। दिक्कत ये है कि इरान से इसरेल के बीच की दूरी 1700 से 2000 किलो मीटर तक है। ऐसे लिए इसरेल के पास एक ही राज्ता है कि उसे इसरेल पर हमला करने के लिए ऐसी मिसाईले मिलें जो इसरेल को एक ही हमले में तबाह करके रख दें। इसी जरूरत को ध्यान में रखकर इरान ने अभी तक इसरेल पर खातक हमला नहीं किया है। राशवदी शी जिनपिंग इरान के सुपीम लीडर आयातुल्ला अलिखाम ने को साफ संदेश दे चुके हैं। राशवदी जरूरत के मते नजर उसे वूस ले इसकंदर मिलें इसकंदर मिलें। इरान की मिसाइल जरूरतों के मते नजर उसे वूस ले इसकंदर मिलें। इरान को इसरेल तक पहुँचने के लिए लगवग 1200 किलोमीटर की मारक शम्ता वाली मिसाइलों की आवश्यक्ता है। इसकंदर सिस्टम की मारक शम्ता 500 किलोमीटर तक है। इसकंदर साफ कहना है कि इरान इजरेल पर बहुत बड़े हमले का प्लैन बना चुका है। यानि इरान अब रूसी मिसाइलों से इजरेल पर हमला करने जा रहा है। अब दुटम की आवश्यक्ता है। अब दुटम कि अना चुका है। छुका है। फिल्फ मे कने के मीतमाने के अच्टर हार ओनता दुटमान हसली रखत गरोगादाना पूरो रक्षा मंत्री और वर्तमान में रूसी संग के सुरक्षा परिशत के सचेयो सरगेई शोईबु। तेहरान में जिस वक्त एरान के आया जिसी के कमांडर मेजर जनलर मुहम्मद बागेरी से मिल रहे थे, उस वक्त किसी को अंदाजा नहीं था कि रूस में इस्रेल इरान युद में कितना बड़ा खेला कर दिया है। इसके अलाबार रूस ने इरान को उपक्रा नेविगेशन सिस्टम मर्मंक्स BNEWS भी दिया है। रूस के इसकंदर परमाणू क्षमता वाली मिसाइल कुछ मिनट में ही तयार की जा सकती है। इस मिसाइल के मिलने से इरान अब इस्रेल में कुछ कर कभी इसकंदर मिसाइल से हमला कर सकता है। जबकि रूस का उपक्रा नेविगेशन सिस्टम मर्मंक्स BNEWS इरान को ऐसी कुछमता देगा कि इस्रेल के लड़ाको जेट और मिसाइले हमला तक नहीं कर पाई। इरान इस वक्त अपने परमाणू बंकर से मिसाइलों को तेजी से लगनान और सीरिया में गुप्त ठिकानों तर पहुँचाने में जुटा है। ज़के सिर्फ कुछ तकनों को निशन मिसाइले हमला थे। रजीम सहुनी जनायतकार आपने लगनान झाल्रमाणू खाई। جمهوری اسلامی ایران به شهادت رسید وظیفه خود میدانی